दोस्तों नमस्कार, SV electric and technical में आपका स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे ब्लोअर में सबसे ज़्यादा ख़राब होने वाली कौन सी चीज़ है और उसी विषय में जानेंगे। ये जानने के लिए हम वीडियो में हमारे साथ बने रहें। सबसे देखिए, सबसे पहले ब्लोअर को खोलने के पहले हम क्या करते हैं, टॉप को निकाल लेते हैं। निकालने के बाद ही ब्लोअर को चेक करते हैं, नहीं तो फिर लाइन देकर चेक करेंगे, क्योंकि अभी हम खोलेंगे इसको, इसलिए करंट लगने का डर होता है। इसलिए खोलने के पहले हम टॉप को निकाल दिए। दो दो पेंच इधर, दो पेंच उधर, चार पेंच लगे होते हैं। इनको सावधानी से हम खोल लेते हैं। खोलने के बाद आपको दिखाते हैं। इस तरीके से धीरे में हमने खोल लिया। तो खोलने के बाद ये ढक्कन निकालते हैं। ये अब खोल दिया। अब हम टॉप को फिर लगाएंगे, फिर चालू करके देखेंगे। दोस्तों इस तरीके से हम ब्लोअर को सही करना, करंट लगने से बचने के लिए सब करते हैं। अब ये टेस्टर की मदद से हम ब्लोअर को चेक कर लेंगे, इसमें कौन सा पार्ट्स ख़राब है। दोस्तों आप स्विच को ऑन करते हैं, ये देखिए फ़ैन चलने लगता है। फ़ैन चलने के बाद अब हीटर जलना चाहिए, हीटर नहीं जलता है। उसके लिए देखिए हम टेस्टर की मदद से, ये Thermostat कहलाता है, Thermostat के एक पिन पे चेक करेंगे करंट आ रहा है तो दूसरी पिन पे भी करंट आना चाहिए, क्योंकि एक से इन होती है दूसरे से आउट होती है। अगर ऐसा नहीं है तो ये ख़राब है, ये Thermostat ख़राब है। कभी कभार इस पत्ती में जंग लग जाती है। ये देखिए नया Thermostat हम ले आए हैं बाज़ार से, जो पंद्रह से बीस रुपए के बीच में आपको मिल जाएगा। इसको आसानी से चेंज कर सकते हैं। इस तरीके से अब चेंज करने के लिए हम टॉप को फिर निकाल लेंगे। टॉप को निकालने के बाद हम कनेक्शन खोलेंगे। कनेक्शन खोल करके आपको दिखाते हैं। अब ये देखिए यहाँ से हम ये दो पेच लगे हुए हैं बगल बगल में, दोनों पेचों को खोल लेंगे। इस तरीके से खोल लेते हैं। खोलने के बाद हम Thermostat में लगे ये लक्स, छोटे छोटे लक्स कहलाते हैं, और ये उसमें बटन नुमा जैसे बटन पहनाई जाती है शर्ट में, सेम उसी तरीके से ये पहनाए हुए होते हैं और इनको हम निकाल लेते हैं। इस तरीके से ये देखिए टाइट थोड़ा होते हैं, इनको हम निकाल लेते हैं। कभी कभार ये थर्मो जल जाते हैं। अगर आपके पास ये Thermostat नहीं मिल रहा है तो आप इन दोनों तारों को आपस में जोड़ के डायरेक्ट चला सकते हैं। बस सावधानी ये रखनी है कि आप एक एक हीटर पे चलाएं, दोनों पे चलाएंगे हीट करेगा और जलने लगेगा तो कट नहीं होगा। इसका काम ही है अधिक हीट हो जाना, कट जाना, इस वजह से इसको लगाया जाता है, यही इसका काम है। अब देखिए उसको हम उसी तरीके पेच से बांध देते हैं, कस दिए हैं, और कस करके ये Thermostat की पिनों को फिर लगा देते हैं। इस तरीके से कनेक्शन कनेक्टर को लगा देते हैं और लगाने के बाद फिर हम चला के देखेंगे। अब ये काम सही से कर नहीं रहा, कर रहा है नहीं कर रहा है, चेक भी करेंगे। इसी टेस्टर की मदद से हम ब्लोअर को चेक भी करेंगे और बना सकते हैं।
दोस्तों ये देखिए फिर से मैंने टॉप को लगाया, लगा रहे हैं। टॉप को लगाने के बाद हम ऑन करेंगे, स्विच को ऑन करेंगे और ये हमारी लाइन चालू हो जाएगी। ये देखिए फ़ैन चालू हो गया। अब हम टेस्टर से चेक करेंगे, उसे काम कर, करने लगा। अब ये देखिए टेस्टर जल रहा है, एक पे जल रहा है, आप देख रहे हैं। दूसरे पर भी दूसरी पिन पे लगाएंगे और ये देखिए दूसरी पिन पर भी जल रहा है। और इस तरीके से हमारा ब्लोअर काम करने लगता है। दोस्तों अब क्या करते हैं, इस ढक्कन को हम जैसे खोले थे सेम उसी प्रकार से बांध देंगे। वैसे ये हीटिंग बढ़िया काम कर रहा है। अब इसको बांध देते हैं। बांधने के बाद फिर एक बार चेक कर लेंगे तो सही है नहीं सही है। इस तरीके से हम इसको बांध रहे हैं। बांधने के बाद ये देखिए फ़ैन चालू किया, फ़ैन चालू हो गया। अब दूसरा स्विच चालू करेंगे, यानी फर्स्ट हीटर चालू करेंगे। दो हीटर लगे होते हैं, एक हज़ार के दो हीटर लगे होते हैं, दोनों को ऑन किया और ये चलने लगा और ये बढ़िया काम कर रहा। दोस्तों इस तरीके से ख़राब पड़े ब्लोअर को अपने घर पे स्वयं सही कर सकते हैं, जिसमें electrician की कोई ज़रूरत नहीं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।